Hello friends, welcome to MRK study. इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसे IOCL apprentice का रिजल्ट आ चुका है तो सबको पता चल गया होगा, कुछ रिफाइनरी का आया हुआ है, कुछ रिफाइनरी का अभी बाकी है, तो 10 बजे तक आपका आ जाएगा। अगर नहीं आया तो कल आप सुबह देख सकते हो, ठीक है। तो जो रिजल्ट आज नहीं आया तो वो कल तक अपलोड अपलोड हो जाएगा, ठीक है, रिफाइनरी पे। तो परेशान मत होइएगा, मैं टेलीग्राम पे सारा रिजल्ट दे रहा हूँ। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे डॉक्यूमेंट VERIFICATION की, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा। डॉक्यूमेंट VERIFICATION में डॉक्यूमेंट क्या क्या ले जाने, देखो सबको पता है कि डॉक्यूमेंट क्या ले जाने है, फिर भी डर लगा रहता है कि कहीं कोई भी डॉक्यूमेंट छूट ना छूट ना जाए, ठीक है। तो IOCL refinery apprenticeship result 2022 document verification की बात करेंगे। तो देखो मैं यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट बताऊंगा क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं, ठीक है। यहाँ पे बंदे होंगे, देखो कौन कौन से बंदे होंगे यहाँ पे, डिप्लोमा के होंगे, ITI के होंगे, ट्वेल्थ के होंगे, ठीक है, डाटा एंट्री ऑपरेटर वाले, एंड यहाँ पे डिग्री के भी होंगे, ठीक है, इतने लोग होंगे, सबके लिए वीडियो रहेगा ये। तो सबसे पहली बात है कि डॉक्यूमेंट VERIFICATION जो है आपका 28 तारीख से है, मतलब लेकिन जाना कहाँ पे है, तो जैसे आपको लिस्ट मिलेगी ना, जैसे मथुरा रिफाइनरी है या फिर पानीपत रिफाइनरी है, तो लिस्ट जैसी खत्म होती है आपके रोल नंबर वाली, उसके नीचे ही जस्ट नोट में लिखा होगा जहाँ पे वेन्यू जाना होता है वहाँ पे, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट क्या क्या ले जाने हैं वो ध्यान से देखिएगा। देखो सबसे पहले डॉक्यूमेंट क्या है, मैं सारा एक ही बार में लिख दूंगा। आपने हाई स्कूल करी होगी टेंथ, ठीक है, मार्कशीट ले जानी है, ओरिजिनल ले जाने हैं सारे ये हैं। दूसरा ट्वेल्थ अगर करी है तो ट्वेल्थ ले जा सकते हैं मार्कशीट। अगर आपने ITI करी है तो ITI की मार्कशीट ले जाओगे आप, ठीक है, ITI की मार्कशीट ले जाओगे। अगर सेमेस्टर वाइज करिए या फिर ईयर वाइज करिए वो दोनों ले जाओगे, ओरिजिनल ले जानी है, ठीक है, ये होगी ओरिजिनल ले जानी है। और यहाँ पे एससी, एसटी, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस जो भी कास्ट सर्टिफिकेट होते हैं इनके, ठीक है, सेंट्रल वाला, सेंट्रल कास्ट, ये सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट ही ले जाने हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो जाना मत, नहीं होगा सिलेक्शन, पहले ही आपको बता दे रहा हूँ। तो आपके पास अगर समय है, आप जितना भी समय वो बनवा लो, अगर नहीं है तो जल्दी बन जाता है, दस दिन के अंदर बन जाता है। तो ये हो गया। पांचवा देखो क्या है यहाँ पे, और हम देख लेते हैं। हाँ, जिसके पास डिग्री है, डिग्री वाला भी और ले जाना है। डिग्री पीसीएम से होती है, जिसके बाद पीसीएम से लिया था, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है, और भी डिग्री जैसे मांगी गई थी तो वो ले जा सकते हो अपनी डिग्री, ठीक है। ये चीजें हो गई।
इसके बाद आपको पाँच फोटो ले जाने हैं पासपोर्ट वाले, ठीक है, पाँच फोटो हो गए। उसके बाद सातवां देखो, आपका जो एडमिट कार्ड था ना वो ले जाना है आपको, ठीक है, एडमिट कार्ड, एडमिट कार्ड हो गया। आठ आपका जो रिजल्ट वाला, रिजल्ट का तो कोई दिक्कत नहीं है, एडमिट कार्ड ही ले जाना क्योंकि रिजल्ट वाला पीडीएफ कोई जरूरत नहीं है, ठीक है, ये चीज हो गई। एप्लीकेशन फॉर्म ले जाना है आपको, एप्लीकेशन फॉर्म जो भी आपने एप्लीकेशन भरा था ना उस टाइम पे, वो एप्लीकेशन फॉर्म लेके जाना है। अगर नहीं, अगर आपको मिल रहा है तो आपके एक काम करना कि IOCL की साइट पे जाना, वहां पे आप क्या करोगे, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, नंबर डालोगे और ओटीपी आपको मिल जाएगा, वहां पे आप डाउनलोड कर सकते हो उसको, ठीक है। ये एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, उसको निकाल लेना, कलर प्रिंट में निकालना, ठीक है, इसको अब इस बार कलर प्रिंट कि आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जा रहे हो इसलिए। अब देखो और, और बताते हैं। अब ये यहाँ पे एक वो दे रहा है कि any other certificate as specified, तो कोई भी सर्टिफिकेट मत ले जाना, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और हाँ, एक और बात बता दूं, ध्यान से देखना, मैं आपको एक बात बता दूं, सही बात बताऊंगा। जिन लोगों ने बारह से ट्वेल्थ से अप्लाई किया है, मतलब डाटा एंट्री ऑपरेटर से, तो ट्वेल्थ ही दिखाना उनको, ग्रेजुएशन मत दिखाना, ठीक है। उसके बाद अगर ITI आपने करी है तो ITI दिखाना, डिप्लोमा की जरूरत नहीं है। अगर डिप्लोमा ही करा होता, करा होता तो डिप्लोमा से भरते, पहली बात तो ये है। जिसने जो करा है, जिस पोस्ट से भरा है, उसके आगे वाली जो डिग्री है कुछ भी है वो मत दिखाना वहां पे, ठीक है। ये कुछ ना कुछ इश्यू करके वो निकाल देते हैं, पहली बात तो ये है। मतलब लेकिन यहाँ पे इंटरव्यू तो नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, नो इंटरव्यू, इंटरव्यू नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है। और हम देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट है। तो अट्ठाईस से चालू है, अपना अपना डेट देख लेना जो भी है। और हाँ, एक और बात बता रहा हूं आपको, आप फॉर्मल ड्रेस में जाएंगे, ठीक है, फॉर्मल ड्रेस, ये नहीं है उटपटांग कपड़े पहन के मत जाना, थोड़ा बैड इफेक्ट पड़ता है। तो फॉर्मल ड्रेस में आपको जाना है वहां पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने, ठीक है। तो ये ओरिजिनल सर्टिफिकेट ले जाने, सारे ओरिजिनल एंड ऑल सर्टिफिकेट के फोटोकॉपी ले जानी है। फोटोकॉपी कम से कम आपके पास फोटोकॉपी होनी चाहिए तीन दिन। और यहाँ पे एक चीज और रह गई है, ग्यारह, अपना आधार कार्ड, आधार कार्ड, आधार कार्ड लेना मस्त है, ये जरूरी है। अगर आधार कार्ड अगर आईडी नहीं ले जा रहे हो अपनी तो फिर फेल कर दिया जाएगा यहाँ पे, ये भी चीज़ हो जाएंगी, ठीक है। एक एक चीज़ मैं ध्यान से बता रहा हूँ आपको, जिससे दिक्कत ना हो। कोई भी आईडी ले सकते हो, आधार कार्ड की जगह पे आपके पास पैन है अगर तो ये ले सकते हो, और आपके पास अगर और भी कुछ आईडी है गवर्नमेंट आईडी तो वो चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सैलरी का मैंने सब कुछ बता ही दिया है कि कितना कितना मिलेगा। ITI वालों को देखो, ITI वालों को जो मिलेगा वो दस हज़ार पाँच सौ मिलता है, ये ट्वेल्थ वालों को भी इतना मिलता है। एंड यहाँ पे हाई स्कूल वाले नहीं, यहाँ पे डिप्लोमा वाले जो हैं, ठीक है, डिप्लोमा तो लिखा ही नहीं है क्या, हाई स्कूल हो गया, ट्वेल्थ हो गया, ITI हो गई, डिग्री, डिप्लोमा नहीं लिखा है, ठीक है। डिप्लोमा जिसके पास है वो अपनी डिप्लोमा की मार्कशीट ले जाना सारी, जितनी भी सेमेस्टर वाइज है आपके पास सेमेस्टर होंगे तो सेमेस्टर की मार्कशीट ले जाना, छः सेमेस्टर होते हैं। और अगर ईयर वाइज है तो ईयर वाइज ले जाना। और ईयर वाइज के अलावा आपके पास मार्कशीट होगी फाइनल ईयर की, उसके बाद डिप्लोमा जो मिलता है आपके पास डिप्लोमा, वो भी आपको ले जाना है वहां पे, ठीक है। ये नहीं है कि डिप्लोमा नहीं ले जाओ, और आपके पास डिप्लोमा नहीं हो तो फाइनल फाइनल की जो मार्कशीट आती है ना वो जरूर ले जाना है, ठीक है। तो ये चीजें हो गई। तो इसके बाद डॉक्यूमेंट VERIFICATION के बाद आपका होगा MEDICAL। तो MEDICAL के लिए टाइम देगा वो, MEDICAL होता है REFINERY में ही, ठीक है, MEDICAL REFINERY में होता है, तो कुछ पैसे लग, आपके थ्रू भी लगते हैं और कुछ REFINERY भी लगाते हैं, ठीक है। और आपके पास आपके पैसे अगर लग रहे हैं REFINERY में तो REFINERY आपको फर्स्ट सैलरी में ऐड करके दे देता है। जैसे तीन चार हज़ार रुपये अगर लग जाते हैं, कुछ MEDICAL ऐसे होते हैं REFINERY में नहीं होते, वो बाहर होते हैं, ठीक है। जैसे आप शायद कोविड टेस्ट भी करा दे वो इस बार, क्योंकि पिछली बार तो कोविड टेस्ट कराया था, इस बार शायद ना कराए, तो करा भी सकते हैं, कुछ पता नहीं है, करा सकते हैं वो लोग, क्योंकि वो काम ऐसे ही कराते हैं। तो सबका रिजल्ट आ जाएगा धीरे धीरे करके। मथुरा का आ गया है पाइपलाइन, और वहाँ का आ गया है, क्या कहते हैं अपना पानीपत का। और भी बात बताऊं ध्यान से, हमारा एप्लीकेशन है वो डाउन मतलब आ चुका है एप्लीकेशन, उस पर कोर्स भी लॉन्च हो चुके हैं IOCL pipeline के। जो जिन लोगों का REFINERY में नहीं हो पाया है तो पाइपलाइन में फॉर्म भर दीजिए, अभी फॉर्म चल रहे हैं, ठीक है। तैयारी करिए, पिछले वाली वीडियो उससे करिए तैयारी, और नई वीडियो मैं बना रहा हूँ, रोज डेली लिया करूंगा, अभी सात आठ बजे वो भी क्लास हुआ करेगी, वो लिया करूंगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो जल्दी से, फ्री टेस्ट भी दिए जाते हैं, आप इधर क्लिक करोगे थ्री डॉटेड पे तो फ्री टेस्ट भी मिल जाएंगे आपको वहाँ पे, और स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा। और कुछ पेमेंट वाला अभी ऑफर चल रहा है, मैंने यहाँ पे सेवेंटी रुपीज़ फ्लैट डिस्काउंट दे रखा है, जिसपे आपको कम से कम प्राइस में सारे सारे मतलब जो कोर्स है उस पर सेवेंटी रुपीज़ डिस्काउंट मिल रहा है। तो जल्दी जल्दी कर लो, दस दिन का आपके पास समय है, तीस तारीख तक भाई, ठीक है। मैंने क्या करा है, तीस तारीख तक आपको तीस नवंबर तक डिस्काउंट दे रखा है, दस दिन का ओपन कर रखा है। ये उन लोगों के लिए जैसे नया, जैसे वेलकम ऑफर है, ये समझ लो कि अभी शुरुआत है तो ये कम का कम का रख रखा है। लगभग कोई भी चीज़ खरीदे खरीदोगे, जैसे मान लो एक सौ पचास की कोई भी चीज़ है, ठीक है, सत्तर रुपये अगर डिस्काउंट दे रहे हो तो भाई अस्सी रुपये की हो गई, ठीक है, तो अस्सी रुपये में मिल रही है भाई। पीडीएफ वाला सेक्शन जरूर लेना mechanical वाले, छः महीने का मैंने दे रहा हूँ सिर्फ अस्सी रुपये में छः महीने के लिए, ठीक है, अस्सी रुपये में भाई छः महीने के लिए मैं दे रहा हूँ, सिक्स मंथ। तो इतने कम में तो कोई भी नहीं देगा तुमको, इतने कम में मैं तुम्हें ये पीडीएफ सारी जो पूरी ईयर की पीडीएफ है सारी, जैसे आईओसीएल की एफ सेल के पेपर हैं या बहुत सारे नोट्स हैं मेरे, वो वहीं मिल जाएंगे पीडीएफ सेक्शन में, तो वो ले लेना। सभी लोग से एक रिक्वेस्ट है, नहीं तो फिर क्या फ़ायदा, इसकी प्राइस है वो बढ़ जाएगी, फिर तुम ही कहोगे सर प्राइस कम कर लो, तो प्राइस बाद में कम नहीं होगी, ठीक है। चलो और भी कोई दिक्कत है तो पूछ लेना, मैं सारी चीज़ें बता दी हैं मैंने यहाँ पे, क्योंकि बनाना ज़रूरी था वीडियो, और एक एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दी है मैंने, ठीक है। मास्क भी ले आना अपना, क्योंकि यहाँ पे मास्क ज़रूरी है, रिफाइनरी के अंदर मास्क ज़रूरी है। और हाँ, रिफाइनरी के अंदर उल्टी सीधी चीज़ मत ले आना, जैसे कोई माचिस ले जा रहा है या कुछ ऐसी उल्टी चीज़, लाइटर ले जा रहा है या सिगरेट रख के ले जा रहा है, ऐसी चीज़ मत ले जाना, अगर पकड़ गए तो फिर वहाँ पे गड़बड़ हो जाएगी, सिक्योरिटी वाला मार सकता है तुमको, पिटाई लगा देगा, ठीक है। आराम से जाना, और कोई भी दिक्कत अगर लग रही है तो कमेंट में, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर करूंगा, ठीक है। चलो सब्सक्राइब कर लेना सभी लोग चैनल को, इस पर आपको एक एक अपडेट बताऊंगा। अभी मेडिकल के बारे में सारी डिटेल बताऊंगा, मेडिकल में अगर आपकी कोई दिक्कत हो रही होगी तो मुझे बता जरूर देना, ठीक है। चलो।